Good evening all of you. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके YouTube channel the GS geography में। और आज की इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे चक्रवात और प्रतिचक्रवात यानी साइक्लोन एंड Anticyclone की उत्पत्ति कैसे होती है और कितने इसके प्रकार होते हैं, जानेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और जब अब तक आप चैनल को सपोर्ट करते आए हैं तो आगे भी करते रहिए। तो बिना देर, बिना आपका कीमती समय गवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं चक्रवात और प्रतिचक्रवात के बारे में। तो देखिए, चलिए, तो चक्रवात और प्रतिचक्रवात दो विशिष्ट प्रकार के वायु दाब और पवन तंत्र हैं। ठीक है, इन्हें परिवर्तनशील पवनें भी कहते हैं। क्या कहते हैं? परिवर्तनशील पवनें, यानी जे वे पवनें जिनमें परिवर्तन आकर ये एक साइकिल नुमा एक आकृति बनती है, वो कई हज़ारों किलोमीटर में भी हो सकती है। और इस आकृति की वजह से जो नुकसान होता है वो, और मौसम में जो बदलाव आते हैं वो, वो देखने लायक होता है और कहीं ना कहीं हर किसी की सांस फुला देता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं जी चक्रवात। चक्रवात जो है वो क्या होते हैं? लो प्रेशर के तंत्र होते हैं जिनके चारों तरफ उच्च वायु दाब होता है। देखिए, अगर मैं आपको आसान भाषा में समझाऊं तो एक बार देख चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं कि यूं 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 एक जो चक्रवात होता है उसकी आकृति कुछ इस प्रकार होती है और जो इसके अंदर होता है लो प्रेशर और बाहर की तरफ हाई प्रेशर, हाई प्रेशर, इसके चारों तरफ हाई प्रेशर होगा। जो इसका सेंटर पॉइंट यानी आई ऑफ cyclone होता है उसका जो व्यास होता है वो हमारा आठ किलोमीटर होता है। कितना होता है? आठ किलोमीटर। और इसकी ऊंचाई क्षोभ मंडल यानी तेरह किलोमीटर के आसपास इसकी ऊंचाई होती है। ठीक है जी, चलिए उसके बाद है जी हमारा पॉइंट, इसमें क्या कहता है? चक्रवात में पवनों का प्रवाह चक्रीय रूप में होता है, यानी ऐसे जैसे साइकिल का पहिया होता है कुछ उस प्रकार से पवनों का प्रवाह होता है। दक्षिणी गोलार्ध में चक्रवातों की दिशा घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में होती है। ठीक है, यानी एंटी क्लॉकवाइज जो होता है वो उसकी, और उत्तरी, सॉरी माफ़ कीजिएगा, अनुरूप यानी उसके अनुरूप, यानी जिस तरह से हमारी घड़ी की सुइयां घूमती है ना, उस तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा होती है। यानी उत्तर, उत्तरी जो गोलार्ध होता है उसके अंदर हमारी जो cyclone की जो गति होती है वो घड़ी की सुई की विपरीत होती है, और दक्षिणी गोलार्ध में इसकी दिशा जो होती है वो घड़ी, जैसे घड़ी की सुइयां मोशन करती हैं यानी गति करती हैं, कुछ उस तरीके से गति करती है।
चक्रवात की उत्पत्ति शीतोष्ण व उपोष्ण हाँ उष्णकटिबंधीय दोनों क्षेत्रों में होती है, अतः इन्हें शीतोष्ण कटिबंधीय व उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में जाना जाता है, वर्गीकृत किया जाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय जी, चलिए, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात तापमान में आर्द्रता व भिन्नता रखने वाली वायु राशियों के मिलने से विकसित होती है, इन्हें तरंग चक्रवात भी कहते हैं। ठीक है जी। उष्णकटिबंधीय चक्रवात का विकास इन क्षेत्रों में स्थानीय आधार पर गर्म होने पर निम्न वायुदाब के क्षेत्र क्षेत्रों की उत्पत्ति का परिणाम होता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के विकास के लिए, एक सेकंड, जस्ट सेकंड, चलिए, विकास के लिए क्या हो, क्या होना जरूरी है जी, ठीक है, विकास इन क्षेत्रों में वायुदाब स्थानीय आधार पर गर्म होने पर व निम्न वायुदाब की उत्पत्ति का परिणाम होता है। ठीक है, उष्णकटिबंधीय के विकास के लिए उष्णकटिबंधीय समुद्र समुद्र और महासागरीय महासागर अनुकूल क्षेत्र होते हैं। ठीक है, क्योंकि इनकी ऊर्जा के लिए मुख्य स्रोत संघनन की गुप्त ऊष्मा होती है जी। चलिए, इसीलिए स्थलखंडों पर ये जोन चक्रवात के हो जाते हैं, कमजोर पड़ जाते हैं और वहां पर आते समाप्त हो जाते हैं। जो हमारे महासागरीय और जो हमारे ओशंस होते हैं और महासागर होते हैं, उनमें ये इनकी गति, क्योंकि इनको लेटेंट हीट मिलती रहती है और ये मोशन करते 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 स्थलखंड तक जब तक पहुंचते हैं तो तब तक इनकी जो शक्ति है वो कम पड़ जाती है, क्योंकि वेरिएशन जो है वो काफ़ी अलग देखने को मिलता है। अब देख लेते हैं जी, उष्णकटिबंधीय चक्रवात अत्यंत प्रबल होने के कारण जान माल की काफ़ी हानि होती है और मुख्यतः तटवर्ती क्षेत्रों में ऐसा होता है। इन्हें हिंद महासागर में चक्रवात, सॉरी, हिंद महासागर में चक्रवात, वेस्ट इंडीज़ में इन्हें हरिकेन और चीन में इन्हें टाइफून, चीन सागर में इन्हें टाइफून के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में इन्हें विली विलीज के नाम से जाना जाता है। इन्हें विक्षोभ या अवदाब भी भी कहते हैं। ठीक है, वायु की अभिसरण और पवनों के चक्रीय प्रवाह के परिणाम स्वरूप चक्रवात के केंद्रीय भाग में वायु ऊपर की ओर उठती है और तेज बारिश करती है। ठीक है, पवनों का वेग, सॉरी माफ कीजिएगा, पवनों का वेग बहुत अधिक होता है और एक बेलनाकार के रूप में उठती हुई दिखाई देती है। ठीक है, वायु शीतल होकर क्षितिज की तरफ ऊपर की तरफ फैलती है। इसमें कुछ वायुदाब सॉरी कुछ वायु चक्रवात के केंद्रीय भाग के में उतरती है और कुछ नीचे उतरने से यहाँ पर शांत की परिस्थिति बनी रहती है। चक्रवात के इस केंद्रीय भाग को हम चक्रवात की आंख यानी आई ऑफ cyclone भी कहते हैं। ठीक है, यह मौसम साफ, यह साफ मौसम का क्षेत्र होता है और उष्णकटिबंधीय चक्रवात में एक प्रमुख विशेषता होती है, वो क्या होती है जी? चक्रवातों से संबंधित एक विक्षोभ और टॉर्नेडो भी होता है। टोर्नेडो दरअसल छोटे आकार का होता है और वो क्या होता है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात होता है। ये विक्षोभ अति प्रचंड होते हैं। इनका खतरा मुख्यतः रूप से यूएसए, मिसिसिपी की घाटी में होता है। यहाँ इन्हें ट्विस्टर के नाम से जाना जाता है। देखिए आसान सी भाषा में समझे, ट्विस्ट यानी किसी मौसम में बदलाव लाने वाला ट्विस्टर कहलाता है। ठीक है, आसान शब्दों में समझे तो टॉर्नेडो की उत्पत्ति ऑस्ट्रेलिया, कभी-कभी मध्य अक्षांशीय प्रदेशों में भी होती है। यह चक्रवातों के भिन्नता भिन्न माने जाते हैं क्योंकि इनका विकास स्थल से स्थल मंडल पर होता है, सॉरी स्थल पर होता है, यानी लैंड के लैंड सरफेस पे इनका विकास होता है। ठीक है जी, चलिए, यह चक्रवात भिन्न माने जाते हैं क्योंकि इनका विकास स्थल मंडल पर सबसे ज़्यादा होता है। यदि कोई टोर्नेडो अपने विकास के लिए समुद्र पर पहुंचता है तो उसकी क्या होती है, शक्ति बढ़ जाती है और यह कीप के आकार का नीचे बाद मेघ बनाते हैं और इसकी उत्पत्ति जल के तल के निकट होती है। इस स्थिति में पवने को तेजी से घूमने के से समुद्रों का भी जल क्या है, ऊपर उठना शुरू कर देता है। ठीक है जी, और इस परिस्थिति में इस परिस्थिति में जल का स्तंभ कहते हैं। ठीक है, अब बात आती है जी हमारे शीतोष्ण कटिबंधीय की। जस्ट सेकंड, चलिए अब हमारी बारी आती है जी शीतोष्ण कटिबंधीय। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का विकास मध्य अक्षांशों में होता है। वायु राशियों की अभिसारी प्रवाह प्रणाली, उनके तापमान की भिन्नता जैसी विशेषताएं चक्रवात की उत्पत्ति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसलिए यहाँ दो प्रकार के वाताग्रों, उष्ण वाताग्र और शांत वाताग्र की उत्पत्ति होती है।
ध्रुवीय वाताग्र इस इनकी उत्पत्ति में महत्वपूर्ण क्षेत्र होता है, क्योंकि इन चक्रवातों का आकार अंडाकार होता है। यहाँ उष्णकटिबंधीय चक्रवात की तुलना में ये बड़े होते हैं और इन चक्रवातों के विकास के लिए साइक्लोनिसिस, इस प्रक्रिया को जो चक्रवातों का विकास की प्रक्रिया होती है इसको साइक्लोनिसिस भी कहते हैं। ठीक है, चलिए अब जल्दी जल्दी हम आपको एक बार थ्रो आउट कर लेते हैं इनसे। ये चक्रवात महाद्वीपों में विकसित होते हैं, शीतकाल में सबसे अधिक प्रबल होते हैं, क्योंकि यहाँ ध्रुवीय वायुराशियों व उपोष्ण वायुराशियों में तापमान अधिक अंतर पाया जाता है, यानी तापांतर का जो फिलोमिना होता है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में मुख्य स्रोत उनके विकास में सम्मिलित वायुराशियों के तापमान का अंतर होता है। साधारणतः ये पछुआ पवनों की पेटी में विकसित होते हैं। ठीक है जी, इन क्षेत्रों में प्रचलित पवनों के प्रभाव से ये पूर्व की ओर स्थानांतरित होते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात के विपरीत शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में चक्षु नहीं होते हैं। देखिए हमारा एक पॉइंट ऑफ व्यू जो ये देखने योग्य है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में आई ऑफ cyclone होता है, लेकिन जब बात आती है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की तो उसमें cyclone नहीं होता है। जिस क्षेत्र में चक्रवात जहाँ से गुजरते हैं वहाँ पर बादल छाए रहते हैं और वर्षा होती है। अब बात आती है जी हमारे Anticyclone की। ठीक है, Anticyclone यानी चक्रवातों के विपरीत। जब cyclone की जो दिशा थी हमारी कुछ इस तरीके की थी, लेकिन अब Anticyclone के बारे में हम जिक्र कर रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से देखेंगे। यहाँ उच्च वायु दाब के क्षेत्र होते हैं। इन उच्च वायु दाब के क्षेत्रों के प्रवाह से प्रवाह वायु का बाहर की ओर होता है। अब जो cyclone जो हमने डेवलप हो डेवलप होने की स्थिति देखी, इसमें cyclone को समाप्त होने की स्थिति देखेंगे। वायु का प्रवाह उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के अनुरूप होता है और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में होता है। देखिए जो हमने पॉइंट ऑफ व्यू देखे चक्रवात के, इसमें उसके उलट है, यानी अपोजिट इसका सारा कुछ फिलोमेना है वो अपोजिट होगा। चलिए <clears throat> ध्रुवीय क्षेत्रों में वायु दाब की पेटियां और उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब क्षेत्र सॉरी का इनकी उत्पत्ति का मुख्य केंद्र है, क्षेत्र है। चक्रवातों की उत्पत्ति की उपेक्षा प्रति चक्रवातों का मौसम संबंधी प्रक्रियाओं पर कम बुरा प्रभाव पड़ता है। प्रति चक्रवात में यानी Anticyclone में वायु नीचे की ओर उतरने के क्षेत्र होते हैं।
नीचे उतरने के साथ साथ क्या होता है, वायु दाब बनाए रखती हैं और बाहर की तरफ फैलती हैं। कभी कभी विशेष प्रतिचक्रवात में कपासी व कपासी वर्षा मेघ की उत्पत्ति होने से यह धारणा गलत सिद्ध होती है।
प्रति चक्रवात में।
ठीक है, प्रतिचक्रवात के केंद्र में वायु दाब की प्रवणता कमजोर होती है और वो पवनें हल्की होकर परिवर्तनशील हो जाती हैं। ठीक है, चलिए अब है जी प्रतिचक्रवात को दो वर्ग वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। कौन कौन से? उच्च अक्षांशीय शीत केंद्र प्रतिचक्रवात और निम्न अक्षांशीय उष्ण केंद्र चक्रवात। ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के बीच में पाए जाने वाले क्षेत्रों में धीमी गति से चलने वाले गतिशील प्रतिचक्रवात एक तीसरे वर्ग के अंतर्गत आते हैं। देखिए, जो प्रतिचक्रवात होते हैं ना, उनकी गति धीमी गति से होती है, इसलिए वो तीसरे वर्ग के अंतर्गत आते हैं। प्रतिचक्रवात शीतकाल में महाद्वीपों के आंतरिक भागों में विकसित हो तो होते हैं। ध्रुवीय व उपध्रुवीय क्षेत्र में दक्षिण की ओर चलने वाले प्रतिचक्रवातों की उत्पत्ति के क्षेत्र में आते हैं। प्रतिचक्रवातों की उत्पत्ति मुख्यतः चार मुख्य क्षेत्र होते हैं। कौन कौन से देख लेते हैं एक बार। चलिए, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायुदाब की पेटी व ध्रुवीय महाद्वीप महाद्वीपीय उच्च वायुदाब क्षेत्र, चक्रवातों के मध्य क्षेत्र व ध्रुवीय प्रकोप यानी पोलर आउटब्रेक हाई क्षेत्र। जी, चक्रवातों की अपेक्षा वायुदाब की प्रणाली अधिक स्थायी होती है। वायु के अवरोहण व शांत परिस्थितियों के कारण प्रतिचक्रवातीय क्षेत्र वायु राशियों के लिए उपयुक्त उत्पत्ति क्षेत्र होते हैं। कई बार ये वायु राशियों के धसाव के कारण वायु प्रदूषण की समस्या को भी जन्म देते हैं। ठीक है जी, चलिए लास्ट जो हमारा लास्ट पॉइंट बचता है उसे भी एक बार हम देख लेते हैं। प्रतिचक्रवात कभी-कभी शीतलहर की परिस्थितियों को भी जन्म दे देते हैं। ठीक है जी, जिन प्रतिचक्रवातों का आकार बड़ा होता है वे कई बार चक्रवात पूर्व की ओर स्थानांतरण में भी अवरोध उत्पन्न करते हैं। तो वीडियो के लास्ट में हम आप सभी से एक अपील करना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को साथ ही साथ शेयर जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।